हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे bank se sambandhit shabdon ki इंग्लिश जैसे नकद, उधार, लाभ, हानि, लेन देन, किस्त आदि इन सभी की इंग्लिश जानेंगे। लेकिन फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आने वाली हर न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट, नकद। नकद को इंग्लिश में कैश कहते हैं। नेक्स्ट, उधार। उधार को इंग्लिश में बोरो या लोन कहते हैं। नेक्स्ट, लाभ। लाभ को इंग्लिश में बेनिफिट या प्रॉफिट कहते हैं। नेक्स्ट, हानि। हानि को इंग्लिश में लॉस कहते हैं। नेक्स्ट, लेन देन। लेन देन को इंग्लिश में ट्रांजैक्शन कहते हैं। नेक्स्ट, किस्त। किस्त को इंग्लिश में इंस्टॉलमेंट कहते हैं। नेक्स्ट, खाता। खाता को इंग्लिश में अकाउंट कहते हैं। नेक्स्ट, खाता धारक। खाता धारक को इंग्लिश में अकाउंट होल्डर कहते हैं। नेक्स्ट, खाता संख्या। खाता संख्या को इंग्लिश में अकाउंट नंबर कहते हैं। नेक्स्ट, ब्याज। ब्याज को इंग्लिश में इंटरेस्ट कहते हैं। नेक्स्ट, संपत्ति। संपत्ति को इंग्लिश में प्रॉपर्टी कहते हैं। नेक्स्ट, आय। आय को इंग्लिश में इनकम या रेवेन्यू कहते हैं। नेक्स्ट, पैसे जमा करना। पैसे जमा करना को इंग्लिश में डिपॉजिट कहते हैं। नेक्स्ट, पैसे जमा करने वाला। पैसा जमा करने वाला को इंग्लिश में डिपॉजिटर कहते हैं। नेक्स्ट, पैसे निकालना। पैसे निकालना को इंग्लिश में विड्रॉल कहते हैं। नेक्स्ट, पैसे निकालने वाला। पैसे निकालने वाला को इंग्लिश में विड्रॉवर कहते हैं। नेक्स्ट, पैसे आए या जमा। पैसे आए या जमा को इंग्लिश में क्रेडिट कहते हैं। नेक्स्ट, पैसे गए या निकले। पैसे गए या निकले को इंग्लिश में डेबिट कहते हैं। नेक्स्ट, श्रेय कार्ड। श्रेय कार्ड को इंग्लिश में क्रेडिट कार्ड कहते हैं। नेक्स्ट, nikaasi card. nikaasi card को इंग्लिश में डेबिट कार्ड कहते हैं। नेक्स्ट, बैंक कर्मी। बैंक कर्मी को इंग्लिश में बैंक वर्कर कहते हैं। नेक्स्ट, bank prabandhak. बैंक प्रबंधक को इंग्लिश में बैंक मैनेजर कहते हैं। नेक्स्ट, खजांची। खजांची को इंग्लिश में कैशियर कहते हैं। नेक्स्ट, चालू खाता। चालू खाता को इंग्लिश में करंट अकाउंट कहते हैं। नेक्स्ट, बचत खाता। बचत खाता को इंग्लिश में सेविंग अकाउंट कहते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें। वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching my video.